मीडिया बंदुओं जैसा कि ये विदित हैं कि भारत अर्थात इंडिया देश का चिर्परिचित वे गरीमा में सविधानिक नाम है तथा परमपुजे बाबा साथ डाक्टर भीमरावंबेडगर के इस पवित्र मानपतावादी वे जन कल्यानकारी सविधान से अपने देश के सभी जाती एवं धर्मों को मनने वाले लोगों का अपार प्रेम बेहद लगाव एवं सम्मान हैं जिसे बदलके वे चिर्ण चाड़ादी करके इनकी भावना के साथ कोई भी खिलवार करना क्या ये उचीत वे नियाय संगत है जबकि इस मामले में हमारी पार् रही हैं अर्थात ये घोर अनूचित है इतना ही नहीं बलकि इस बारे में सचाई तो ये है कि देश के नाम को लेकर अपने सविधान के साथ छेड़ चाड़ करने का मोका बीजेपी के एंडिये को या खुद विपक्ष ने एक सोची समझी रन्नितिव सडियंत्र के तहत अ अपने गटबंदन का नाम इंडिया रखकर इनको दिया है या फिर ये कहा जाएं ये सब कुछ सतापक्ष वे विपक्ष की अंद्रोनी मिली भगत से हो रहा है इसकी भी अशंका है ये भी एक आम चर्चा है जिसकी जितनी भी निंदा की जाए वे कम है यदि ये सब कुछ ह पूरा है तो इसकी जितनी भी निंदा की जाए वे कम है वैसे भी कांग्रेस में बीजेपी द्वारा चुनाव पूर इनकी इस राजनिती को अर्थात भारत बनाव इंडिया बनाने के इनके इस घिनोने खेल को लोग अच्छी प्रकार से समझ रहे है जिसकी वज़े से अब इनों ने यहां गरीबी, महगाई, बेरोजगारी वे विकास आदी के ये खास वे अत्यान जरूरी मुद्दे दर किनार कर दिये हैं इसलिए हमारी पार्टी का इन दोनों जातिवादी, संप्रदायक वे पूझीवादी गटवंदनों से दूरी बनाए रखना पोरे त इंडिया नाम को लेकर बीजे पीवे इनके अंडिये को तथा इनकी केंदर की सरकार को जबकि चाहिए ये था कि इनको लगे हाते इसके विरुद्ध मान्य सुप्रीम कोट में जाना चाहिए था या फिर इस मामले में कानून बना कर संबंदित नाम रखे जाने पर प्रतिबंद लगा देना चाहिए था किन्तु ऐसा ना करके अब इसको लेकर जो संकीन राजनिती की जारी है ये ठीक नहीं है वजन बिरुद्धी भी है इसलिए ऐसी स्तिती में हमारी पार्टी ये चाहेगी कि अब मान्य सुप्रीम कोट को खुद इसका संज्यान लेकर यहां ऐसे सभी संग्ठनों पार्टियों वे गठ बंदनों आदी पर तुरंत रोक लगाना चाहिए जो विसेश कर अपने देश के नाम पर बने हैं वरना फिर अपने देश की गरीमा को गरीमा को भी काफी ठेस पहुँचेगी इतना ही नहीं बलकि विपक्ष वे अब सत्ता पक्ष दुआरा भी अपने देश के नाम पर की जा रही इस स्वार्थी वे संकिर राजनिती से हैं फिर अपने सभीधान के साथ आई दिन छेड़ चाड़ करने का किसी को भी खुला मोका मिल जाएगा अंत में मुझे पूरी उमीद है कि माने सुप्रीम कोट इस मामले का खुद संग्यान लेकर अपने सभीधान के साथ किसी भी पार्टी वे फ्रेंट आदी को छेड़ चाल करने का मुखा नहीं देंगे इस खास अपील के साथ ही हमें अपनी बात यहीं समात करती हूँ धन्याव साथ ही अगर आपको दन्यूसबीक का काम पसंद है और आप चाते हैं कि हम यूहीं अमबेट करवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस QR कोड को स्कैन करें और न्यूसबीक फाउंडेशन के खाते में अपनी दान की राशी भेजें QR कोड के अलावा आप UPI की जर्ये भी मदद कर सकते हैं आप हमारी UPI ID न्यूसबीक at the rate yes bank पर भी मदद भेज सकते हैं इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं खाते का नाम है न्यूसबीक फाउंडेशन अकाउंट नंबर है 0-2-3-5-8-7-0-0-0-0-0-6-4-0 IFSC कोड है YESB-00-0-2-3-5 बैंक का नाम YESBANK है और ब्रांच है नहरू पैलेस देली आप डोनेशन के एवेज में इंकम टेक्स में भी छूट पा सकते हैं डोनेशन के रसीद पाने के लिए ट्रांजेक्शन का स्क्रीन शोट हमें बेजें टाइप करें डोनेशन स्पेस अपका नाम और हमें 8595794224 पर वाट्सेप करें